जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे mailani से Pilibhit के बीच में जो Shahgarh से Pilibhit के बीच में जो अमान्य परिवर्तन का काम चल रहा था वो दोस्तों फाइनल हो चुका है और बीते दिनों इकतीस मार्च सन 2024 को इसका सीआरएस निरीक्षण भी करा लिया गया और स्पीड ट्रायल सक्सेसफुल रहा है। तो दोस्तों, पूर्वोत्तर रेलवे कौन सी ट्रेनों का संचालन शुरू करने में जुटा हुआ है और कौन सी ट्रेनों पर मंथन कर रहा है, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे जो प्रिंट मीडिया की तरफ से खबर निकल के आई है। तो दोस्तों, कुछ ट्रेनों का विस्तार करना है और कुछ ट्रेनें नई चलेंगी। तो दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, मीटर गेज के ज़माने में हमारी बहुत सारी एक्सप्रेस ट्रेनें चलती थी, उनको भी लाने का काम फिर से किया जा रहा है। तो दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे, तो वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि आने वाली हर वीडियो आप सभी तक पहुंच सके। और दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि उनको भी यह जानकारी पता लग सके। तो दोस्तों, आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, Pilibhit Shahgarh मार्ग पर सीआरएस निरीक्षण हो चुका है। Lucknow से Shahgarh वाया mailani ट्रेन पूर्व ही चल रही है। अब इस रूट पर ट्रेनों का विस्तार Pilibhit तक या Bareilly तक किया जाना है। आने वाले समय में दोस्तों, पूर्वोत्तर रेलवे मंथन कर रहा है इन ट्रेनों पर, तो mailani मार्ग पर भी ट्रेनें दौड़ने की तैयारी की जा रही है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे जो ट्रेनों का आगे विस्तार किया जाना है उन ट्रेनों के बारे में। तो दोस्तों, जो हमारी ट्रेन नंबर है सोलह जीरो चौरानवे Lucknow Chennai Express का पूर्वोत्तर रेलवे के Lucknow जंक्शन किया जाता है। Shahgarh mailani रेल लाइन तैयार होने के बाद Bareilly से Lucknow तक का वैकल्पिक मार्ग है शुरू हो सकता है। Lucknow तक यह पूर्व मार्ग पूर्वोत्तर रेलवे के तहत आता है। ऐसे में Lucknow जंक्शन से चलने वाली Lucknow Chennai Express का Bareilly तक विस्तार करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। Lucknow से Shahgarh के बीच में सिर्फ जीरो पचास छियासी Lucknow junction Shahgarh passenger train का संचालन शुरू किया जा रहा है इस समय। तो दोस्तों, जो हमारी सोलह जीरो चौरानवे Lucknow Chennai Express है, इसका विस्तार Bareilly तक किया जा सकता है, ऐसा प्रिंट मीडिया की खबर में निकल के आया है। रेलवे इस पर मंथन कर रहा है। तो दोस्तों, Pilibhit Shahgarh पर सीआरएस निरीक्षण हो चुका है। अब सिर्फ ट्रेनों का संचालन नोटिफिकेशन आने के इंतज़ार है। Bareilly लखनऊ वाया पीलीभीत मार्ग अब पूर्वोत्तर रेलवे के तहत होगा, लिहाजा ट्रेन संचालन और भी ज़्यादा सुगम होगा।
ज़्यादा सुगम होगा।
और दोस्तों, जैसा आप सभी को पता होगा, कुछ दिनों पहले मांग की गई थी Lucknow छपरा एक्सप्रेस का mailani तक विस्तार किया जाए, तो दोस्तों इस ट्रेन को भी हरी झंडी मिल सकती है, mailani से इसका विस्तार किया जा सकता है। और दोस्तों अब हम बात करते हैं दोस्तों, जो हमारी मीटर गेज के ज़माने में 12 साल पहले ट्रेनें चलती थी, जिनके नाम हैं हमारे दोस्तों ट्रेन के Rohilkhand express, Nainital express, Kumaon express, Marudhar express, Gokul express और AgraFort Express.
हम बात करते हैं।
इन ट्रेनों का संचालन हमारा Lucknow, mailani, Pilibhit, Bareilly, Tanakpur, गोंडा के मध्य किया जाता था। ये दोस्तों अब मीटर गेज से ब्रॉड गेज में रेलवे लाइन तब्दील हो गई है। अब इन ट्रेनों को वापस लाने की तैयारी काफ़ी ज़ोरों से की जा रही है पूर्वोत्तर रेलवे में। तो दोस्तों जो हमारी प्रिंट मीडिया में खबर निकल के आई है वो दोस्तों आप सभी के बीच में हम जानकारी शेयर करने जा रहे हैं, तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा।
से सुनिएगा।
तो फिर से दौड़ेंगी ये सभी ट्रेनें। पूर्वोत्तर रेलवे 12 साल से बंद मीटर गेज लाइन की ट्रेनों को ब्रॉड गेज लाइन पर दौड़ने की तैयारी कर दी है। अमान्य परिवर्तन के दौरान इज्जत नगर मंडल का Lucknow से सीधा रेल मार्ग खत्म हो गया। अब Bareilly सिटी से Pilibhit, Shahgarh, mailani, Lucknow rail route खुलने के बाद 12 साल बाद एक बार फिर रोहिलखंड, नैनीताल, कुमाऊं, मरुध्वज, गोकुल और AgraFort Express के संचालन की तैयारी की जा रही है। कई अन्य ट्रेनों के संचालन पर भी विचार चल रहा है। इन सभी ट्रेनों को वापस लाने की तैयारी की जा रही है। Lucknow, Sitapur, mailani, Pilibhit, Bareilly, Delhi तक इन सभी रास्तों पर इज्जत नगर मंडल के तहत Bareilly के अलावा रामनगर, लालकुआं, काशीपुर, हल्द्वानी, काठगोदाम, बदायूं, कासगंज, मथुरा, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, अनवरगंज, Pilibhit, शाहजहांपुर, Tanakpur आदि बड़े स्टेशन आते हैं। कासगंज, Bareilly, Pilibhit, Tanakpur रेल लाइन पहले ही ब्रॉडगेज परिवर्तन हो चुकी है। Pilibhit, Shahgarh, Lucknow का काम पूरा होने के बाद 12 साल लग गए। अब यह नए रेल रूट खुलने से इज्जत नगर मंडल का नया सीधा रेल मार्ग बहाल हो गया है।
है।
दोस्तों, mailani से Shahgarh Pilibhit के बीच में जो अमान परिवर्तन का काम चल रहा था वो फाइनल हो चुका है और सीआरएस निरीक्षण होने के बाद सीआरएस निरीक्षण में हरी झंडी मिलने के बाद इस रूट पर ट्रेनों का संचालन का खाका तैयार किया जा रहा है। काफ़ी जोरों से पहले से सीमित रफ्तार में मालगाड़ियों को चलाया जा रहा है, जिससे ट्रैक मजबूत हो जाए। नए रेल रूट से कासगंज बदायूं को भी Lucknow से सीधा कनेक्टिविटी मिल जाएगी। उत्तराखंड के काशीपुर, लालकुआं, काठगोदाम भी वाया Pilibhit Lucknow से जुड़ जाएगा। स्थानीय स्तर पर तैयारी पूरी की जा रही है, नोटिफिकेशन का इंतजार है। स्थानीय स्तर पर नई रेल लाइन से ट्रेनों के संचालन की तैयारी पूरी कर ली गई है। तीस और इकतीस मार्च को मुख्य सुरक्षा आयुक्त के निरीक्षण के बाद अब इज्जत नगर मंडल को नोटिफिकेशन का इंतजार है। सूत्रों की माने तो नई रेल लाइन से ट्रेनों का संचालन के लिए इसी माह नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। रेल लाइन पर ट्रेनों को औसत स्पीड पचासी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ाया जाएगा। Pilibhit टाइगर रिजर्व में आने वाले रेलखंड में ट्रेनें पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गुजरेंगी। यह रेल लाइन चालू होने के बाद पूर्वोत्तर रेलवे के गोरखपुर मुख्यालय का इज्जत नगर मंडल से सीधा जुड़ाव हो जाएगा। आने वाले समय में गोरखपुर से लखनऊ वाया Sitapur होते हुए Bareilly Pilibhit जुड़ जाएगा और गोरखपुर से Delhi की भी ट्रेन आप सभी को इस रूट पर आने वाले समय में नज़र आएगी। अगर अच्छा रिस्पांस मिलता रहा यात्रियों का इस रूट पर तो दोस्तों पीटीआर में डाली जाएगी पंद्रह किमी लूप लाइन। मुख्य सुरक्षा आयुक्त सीआरएस निरीक्षक प्रणजीव सक्सेना ने तीस और इकतीस मार्च को Pilibhit mailani Shahgarh रेल लाइन का निरीक्षण किया था। उन्होंने Pilibhit टाइगर रिजर्व में ट्रेनों की रफ्तार पंद्रह किमी प्रति घंटे निर्धारित की गई थी। इसके अलावा ट्रेनों में धीमी आवाज़ के इंजन लगाए जाएंगे। पीटीआर में वॉच टावरों के जरिए रेल लाइन की निगरानी की जाएगी। Pilibhit Shahgarh सेक्शन में ट्रेनों की स्पीड पचासी किमी प्रति घंटा रहेगी। टाइगर रिजर्व में लूप लाइन को भी उन्होंने अप्रूवल किया है। वह नए रूट खुल गया, सीआरएस निरीक्षण हो गया, ट्रेनों के संचालन की तैयारी की जा रही है। नोटिफिकेशन आने के बाद Bareilly via Pilibhit Shahgarh Lucknow rail route ट्रेनों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा, जिसमें दोस्तों हमारी रोहिलखंड, नैनीताल, कुमाऊं, मोरध्वज, गोकुल एक्सप्रेस और आगरा फोर्ट जैसी ट्रेनों का प्राथमिकता दी जाएगी इन ट्रेनों को। तो दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि आने वाले समय में हमारी जो double decker Express लखनऊ से दिल्ली के लिए चलती है, ये ट्रेन अभी इस समय हरदोई होते हुए चलाई जा रही है। इस ट्रेन को आने वाले समय में जैसा बताया जा रहा है पूर्वोत्तर रेलवे की तरफ से सूत्रों के हॉल से खबर निकल के आ रही प्रिंट मीडिया में, ये ट्रेन Lucknow, Sitapur, mailani, Pilibhit, Bareilly के रास्ते Delhi तक भेजा जाएगा, ऐसा प्रिंट मीडिया में खबर निकल के आई थी। और आप सभी को हमने पिछली वीडियो में जानकारी भी दी थी। और ये दूसरी ट्रेन Shatabdi Express ये भी Sitapur mailani Pilibhit के रास्ते गुजारी जाएगी। आने वाले समय में और भी कई ट्रेनें दोस्तों संचालित होनी है इस रूट पर। तो काफ़ी दिनों से इन सभी ट्रेनों का इंतज़ार था, लगभग दस सालों से पूरा नज़र आता हुआ नज़र आ रहा है।
सालों से।
धीरे धीरे जैसे जैसे तस्वीर साफ होती जा रही है कि इन ट्रेनों का संचालन शुरू किया जाएगा। अब दोस्तों देखना ये होगा कि पूर्वोत्तर रेलवे की तरफ से किन ट्रेनों का नोटिफिकेशन जारी होता है, पहले सबसे कौन सी ट्रेनों का विस्तार किया जाता है और कौन सी ट्रेनों का मार्ग परिवर्तन किया जाता है इस रूल रेट्रो रूट पर। तो दोस्तों आने वाले समय में ही पता लगेगा जब रेलवे अपना नोटिफिकेशन जारी करेगा। तो जैसा सूत्र बता रहे हैं किसी इसी माह नोटिफिकेशन आ सकता है 10 से 15 दिनों के अंदर। जैसा भी होगा आप सभी को हम वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे। और दोस्तों इस समय अभी सिर्फ मालगाड़ियों का संचालन शुरू किया जा रहा है mailani से Pilibhit के बीच में वाया Sitapur Pilibhit के रास्ते। तो काफ़ी ये दिन इंतज़ार था इन घड़ियों का, जो कि फाइनल वो दोस्तों पूरा हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद है आप सभी को आज की जानकारी दी हुई पसंद आई होगी। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए। जैसा भी होता है आप सभी को हम जानकारी के माध्यम से बता देंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।